Hello and welcome back to Fun and Chill Big Boss 18 का 6th October को धमाकेदार प्रेमेर हुआ होस सलमान खान इस सीजन के साथ एक बार फिर नए ट्विस्ट और थ्रिल के साथ लोटे Big Boss ने जहाँ इस बार के घर की जलक दिखाई तो वहीं ये भी बताया कि इस बार घरवालों पर क्या विब्दा गिरने वाली है पिछले कुछ टाइम से कंटेस्टेंस को लेकर जो डिसकेशन सेल रहे थे उन पर भी फुल स्टॉप लग गया है सलमान खान ने एक एक करके सभी कंटेस्टेंस के नाम से परदा उठाना शुरू कर दिया टीवी और बॉलिवुट के दुनिया के कुछ नामी चेहरे Big Boss 18 में धहमाल मचाने को रेडी है इनमें विवियन डिसीना से लेके एलिस कौशिक और शिलपर्श रोड कर तक का नाम शामिल है Big Boss 18 की थीम टाइम ट्रेवल पर बेज़ड है जिसमें कंटेस्टेंस के पास्ट, प्रेजन और फ्यूचर को भी देख पाएंगे पर ये किस तरह होगा ये देखना काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है Big Boss 16 में जहां घर में एक डॉगी आया था, वहीं इस बार मेकर्स ने घर में गदराज याने की एक गदे को भीजा है शो के फॉर्मैट के हिसाब से कंटेस्टिंग को गदराज की देख भाल करनी होगी, इतना ही नहीं उसे पैमपर भी करना होगा बताया जाता है कि आगे के एपिसोड में Big Boss इससे जुड़ा कुछ टास्क भी करवाने वाले हैं यही नहीं इस टास्क को जीतने वाले कंटेस्टिंग को बड़े फायदे मिल सकते हैं हाला कि यह टास्क क्या होगा और इसके क्या फायदे होंगे, यह जानने के लिए तो हमें Big Boss के आगे के एपिसोड का वेट करना होगा Big Boss 18 में इस बार 18 कंटेस्टिंट होंगे सबी कंटेस्टिंट घर के अंदर जा चुके हैं शो का प्रेमेर कलर्स चानल से लेकर जियो सिनेमा आप पर लाइव देखा जा सकता है Big Boss 18 के प्रोमो में ही बता दिया गया था कि इस सीजन में क्या खास होगा प्रोमो में कहा गया था कि इस बार Big Boss जानते हैं घर वालों का भविशे इस बार घर में बूचाल आएगा क्योंकि Big Boss में टाइम का टांड़क चाएगा Big Boss 18 में जो सेलिब्रिटीज बत और कंटेस्टिंट नजर आएंगे वो हैं अर्जुन, अर्फीन खान और उनकी पतनी सारा अर्फीन खान Big Boss 18 की प्राइज मनी 50 लाक रुपे बताई जा रही है पिछले सीजन की भी यही प्राइज मनी थी पिछला सीजन यानकि Big Boss 17 मुनवर फारुकी ने जीता था इस बार कई दगडे चेहरे Big Boss की ट्रॉफी के लिए भिड़ते हुए नजर आएंगे इस बार Big Boss अगर काफी इंट्रेस्टिंग डिजाइन किया गया है क्योंकि यह शो की थीम टाइम का टांडव है इसलिए इसे इसी तरह से डिजाइन किया गया है कहा जा रहा था कि निया शर्मा Big Boss 18 की पहली कंफर्म कंटेस्टेंट है खद्रो के खिलाडी 14 में उनका नाम भी सलमान के शो के लिए अनौंस किया गया था हलाकि निया ने अभी ये खुद बताया है कि वो शो का हिस्सा नहीं है उन्होंने फैन से माफी मांगी और कहा कि वो ये सब हाइप और अटेंशन के लिए था सलमान खान ने Big Boss 18 की पहली कंटेस्टेंट चाहत पांडे का स्वागत किया उन्होंने सलमान के फिल्म प्रेम रतन धन पायो के टाइटल सॉंग पर जबर्जस डांस किया और इंप्रेस कर दिया चाहत अपनी जर्नी और स्ट्रेगल के बारे में बताती है वो कहती है कि बच्पन में उनके पिता की मौत होगी ती तब ही से मा ने उन्हें भाई बहनों को अकेले पाला है चाहत ने बताया कि उनका सपना Big Boss 18 की ट्रोफी जीतना है सल्मान खान पूछते हैं कि अगर उन्हें Big Boss के घर में अंदर कोई पसंद आया तो वो शादी करेंगी क्या तो चाहत बोलती हैं कि नहीं करेंगी Big Boss 18 के दूसरे कंटेस्टें शाजादा धामी है उन्होंने दरदेर इसको काने पर डांस करके धमाकेदार एंटरी की वो गुस्से के बारे में बताते हैं फिर शाजादा धामी बताते हैं कि उनके साथ ये रिष्टा क्या कहलाता है कि सेट पर क्या हुआ था वो बताते हैं कि वो एक टीवी शो में रीड रोल कर रहे थे उस शो में उन्होंने बिना कोई छुट्टी लिये रोज 15 घंटे काम किया एक दिन उन्होंने अचानक छुट्टी दे दी गी फिर अचानक बुलाया और सबके सामने उनकी बिजज़ती की गई फिर सलमान शहजादा को रोकते हैं और बोलते हैं कि आपने भी तो कुछ ऐसी हरकते की होंगी जो बरदाश के बाहर होंगी तब ही उन्होंने ऐसा किया होगा फिर शहजादा बताते हैं कि उन्हें वकील का रोल करना था और पहले से ही ब्रेसलेट पहना दिये गए थे क्रियेटे डायरेक्टर ने उन्हें ब्रेसलेट उतारने को कहा शहजादा ने बताया कि जब उन्हें ब्रेसलेट उतार दिया तो डायरेक्टर ने उन्हें बुडी तरह से लतार दिया चाहत PANDA की घर में इंट्री होती है और Big Boss उन्हें Jail की सज़ा सुनाते हैं फिर Big Boss चाहत से कहते हैं की Jail की भूख है और उनका पेट भनना है अगर वो Jail में नहीं रहना चाहती है तो जो घर में इंट्री करने वाले किनी दो सदस्यों को Jail भेज सकती है बिग बॉस ने बताया कि जैसे जैसे काल का चकर भूमेगा घर में सदस्यों के एंट्री होती जाएगी घर में अविनाश मिश्रास शहजादा की एंट्री होती है चाहत उन्हें जेल में जाने के लिए मनाने की कोशिश करती है सल्मान फिरोस हिरोईन को बतार चौती कंडेस्टिन बुलाते हैं जिनके साथ लगबख 90 के डिकेट में आसपास करियर शिरू किया था ये है शिल्पा शिरोड का जो रिष्टे में साउट स्टार महिज बाबु की साली भी लगती है पाच में कंडेस्टिन तजिंदर सिंग बगगा की एंट्री होती है वो बीजेपी नेता है और तजिंदर सिंग बगगा आते ही अपने जिंदीकी से जुड़े मज़ेदार किस्स सुनाते हैं जेल को लेकर भी वो सलमान से मस्ती मजाग करते हैं। फिर अनिरुद्दचारी महाराज तरजिंदर भगगा से पूछते हैं कि वो शो में क्यों आए और शादी क्यों नहीं की। अन्हें रुद्देचारे फिर सल्मान की शादी करवाने की बात करते हैं, वो कहते हैं कि वो उनके लिए डून कर लाएंगे और जो लाएंगे वो भागेगी नहीं, तब सल्मान खन कहते हैं कि हमको बार बार भागने वाली चाहिए, भगोडी चाहिए उससे शादी करेंगे आटवी कंटेस्टेंट के एंट्री होती है और वो है टीवी एक्ट्रिस नायरा बैनर जी स्टेट पर सल्मान उन्हें तजिंदर बगव शुतिका अर्जुन से मिलवाते हैं सल्मान खान फिट नायरा से पूछते हैं कि उन्हें कैसा लड़का चाहिए तो वो बोलती है कि मस् फिर सल्मान आटवी कंटेस्टेंट को बुलाते हैं और कहते हैं कि वो सोते सोते ही भविश्य देख सकती हैं ये है अरुनाचल प्रदेश की चुम दरंग ये कई सारे ब्यूटी पेजेंट जीट चुकी हैं और साथ ही बदाईदो और गंगुबाई काटियाबाडी जैसी म इसका हिस्सा रह चुकी है नाइन्थ कंटेस्टेंट है करनवीर महरा उन्होंने हाली में खत्रों के खिलाडी 14 जीता था और अब सल्मान खान के शो बिग बॉस 18 में दमखम दिखाने को तैयार हैं सल्मान फिर करनवीर से उनकी अफेर और शादी के बारे में पूछते हैं तो उनका दर्द जलग पड़ता है कंटेस्टर नमबर टेंथ हैं रजट दलाल जो शोशल मेडिया इंफ्लूएंसर हैं रजट दलाल अपने बारे में बताते हैं और कहते हैं कि जब उन्होंने मेडल जीते तो किसी ने ध्यान नहीं दिया पर जब जेल गए तो सब लोगों उन्हें निशाने पर लिया रजट दलाल ने पावर लिफ्टिंग में देश के लिए कई मेडल जीते हैं और फिटनेस इंफ्लूएंसर भी हैं सलमान रजट से पूछते हैं कि जब उन्होंने मेडल जीते तो लोगों नहीं पूछा और विवाद होते ही वो च्छा गए ऐस रजट दलाल ने बताए कि जब वो पावर लिफ्टिंग लाइव करते थे तो पांसो छेसो लोग ही देखते थे पर कॉंट्रोवर्सी होने पर उनका लाइफ पांच लाख लोग तक देखते हैं हाली के एक वीडियो सामने आने के बाद रजट दलाल को आलोचना का सामना करना पड़ा वीडियो में उन्हें लापरवाही से गाड़ी चलाते हुए और डेली एंसी आर में एक बाइकर से टकराते हुए दिखाया गया था इसके लावा रजट कई बार कानूनी मुश्किलों में फस चुके हैं और जेल भी गए हैं रजट दजाल ने सल्मान के सामने अपना पक्ष रखा उन्होंने यूट्यूबर कैरी मिनाटी के साथ चल रहे अपने जगड़े के बारे में सल्मान से खा कि कैरी मिनाटी ने उनकी सहमती के बिना एक रोज वीडियो बना कर उन्हें बदनाम करने का प्रयास किया बिग बॉस 18 की 11th कंटेस्टेंट है मुस्कान बामने जो टीवी के नमबर वन शो अनुकोमा का हिस्सा रही है मुस्कान अनिरुद्धचारे महराज से पूछती है कि घर में जगडा होने पर वो कैसे डील करें अनुरुद्धचारे फिर मुस्कान बामने को उंगली का इस्तेमाल करने को कहते हैं वो बोलते हैं कि जहां जरूरत पड़ें वहां बोलो नहीं तो चुप रहो 12 वी कंटेस्टेंट है अर्फीन खान और 13 वी कंटेस्टेंट है उनकी वाइफ सारा अर्फीन खान अर्फीन का नोतिक रोशन के अलावा कई मुवी स्टार्स के लाइफ पोच है अर्फीन ने कहा कि किसी को भी मैनिपलेट करना उनके बाए हाथ का खेले और वो अपने शब्दों से किसी का भी माइन बदल सकते है अर्फीन और सारा खुद को माइन हैकर्स बताते हैं वो बोलते हैं कि बिग बॉस के घर में उनकिसी का डर नहीं है वो घर वालों के माइन के साथ खेलते हूए नज़र आएंगे सल्मान फिर कलर्स चैनल बर तंच करें लाइए वो कहते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है कि कलर्स अपने चेहरे को कैसे न बुलाएं फिर वो बताते हैं कि 14th कंटेस्टेंट ईशा सिंग है जो कलर्स की टीवी शो सिर्फ तुमकी लीड अक्टरिस नहीं है ईशा कहती है कि कलर्स वालों ने उन्हें बहुत टॉर्चर किया है कलर्स ने उन्हें सुबा फोन किया और कहा कि आप ये शो कर रही हो ईशा ने शो करने से मना किया तो एमोशनली ब्लैक मिल किया कि तुम एहसान फनामोश हो हाला कि ईशा ये सब मजाक में बोलती है सल्मान कान फिर 15th कंटेस्टन गुर्डरत्र सदावर्ते को बुलाते हैं जो पेशे से वकील है उनका पालतू गदा भी सल्मान के शो का हिस्सा है सल्मान ईशा से बोलते हैं कि गुर्डरत्न उनके ऑफिशल वकील है और अब उनके जरिये अपनी आवास पुरे देश तक पहुचा सकती है गुर्डरत्न बोलते हैं कि हम डाको के खांदान से आते हैं आवास पहुचने से पहले हमारा नाम पहुच जाता है सलमान खान फिर 16 वी कंटेस्टिन हेमा शर्मा को बुलाते हैं जो वाइरल भावी के नाम से मशूर है सलमान फिर हेमा से पूछते हैं कि उन्हें कुछ कहना है तो वो बोलती हैं कि बात कहने की आएगी तो रात कम पड़ जाएगी हेमा उतर प्रदेश के मुराद नगर की रहने वाली हैं वो सलमान की मुवी दबंग 3 में भी काम कर चुकी हैं और सोशल मीडिया इंफ्रेंजर भी हैं अब होती है कलस की बेटे ओ 17 कंटेस्टिन विविएन डिसेना की धहमाकेदार इंट्री वो खुद को कलस चैनल का बेटा बताते हैं सलमान खान ने विविएन का जोरदार स्वागत किया और उनकी फिटनेस की तारिफ की सल्मान फिर विवियन डसेना से को सवाल पूछते हैं वो बिग बॉस के घर की अलग-अलग सिचुएशन बताके विवियन से आड़े-ड़े सवाल पूछते हैं जिनका अक्टर मज़ेदार जवाब लेते हैं वो सल्मान खान के सौंग प्यार दिलो का मेला है पर अक्टर के साथ डांस करती हैं एलिस कौशिक टीवी शो पंडिया स्टोर में नज़र आई थी बिग बॉओ फिर एलिस कौशिक कूण का अतीद और भविश्य दिखाते हैं एलिस पुराने आदो में खो जाती हैं और बटाते हैं कि वो पापा से जादा मा के करीब थी उनके पिता ने सुसाइट कर लिया था Alice ने बताया कि पापा की सुसाइट के बाद वो और फूरी फामिली तूट गी थी कई सवाल थे जो वो पापा से पूछना चाहती और उनसे थोड़ा और प्यान मिल पाता Alice बताती है कि पापा की जाने के बाद सिर्फ मम्मी ही बची थी लेकिन उनकी भी किसी और से शादी होगी फिर मम्मी उनके साथ नहीं रही पर उनके मन में कहीं ना कहीं ये था कि वो है समय बाद उनकी माँ भी पिछड़ की एलिस ने बताया कि उनकी मा को हाट संबंदित समस्या थी जिसके कारण उनकी जान चले गी सलमान ने एलिस कौशे के होसले और जजबे की तारीफ की और कहा की अतीत को पीछे चोड़ो बहुत मुश्किल है पर जिस तरह से हैंडल किया वो तारीफ के काबिल है आप Big Boss 18 जीत सकती हैं। सलमान एलिस से कहते हैं कि उन्होंने Big Boss में आने का जो फैसला किया है वो बहुत ही सही है सलमान फिर बताते हैं कि Big Boss 18 शुरू होने पर ही Big Boss के घरवालों का भविश्य दिख गया। उन्होंने बता दिया कि Big Boss 18 के फिनाले में टॉप टू फाइनलिस्ट एलिस कौशिक और विवियन डिसेना होंगे. बिग बॉस अनौन्स करते हैं कि एलिस और विवियन ही इस सीजन के टॉप टू फाइनलिस्ट होंगे और ये वो दावे के साथ कह सकते हैं पर विवियन और एलिस को इस पर यकीन नहीं होता. सल्मान ने फिर अनौन्स किया कि 19th कंटेस्टिन गदरा जैने की गदा है जो घरवालों के साथ घर में रहेंगे. तो ये थी बिग बॉस की अभी तक की कुछ रीसेंट अपडेट हमारे साथ बने रही है बिग बॉस की और भी ऐसी गॉसिप जानने के लिए. मिलते हैं आपसे एगले इंट्रेस्टिंग वीडियो में तल्गेन बुट्बाए.